बहतर ही है उन रिष्टों का तूट जाना, जिन रिष्टों में आप खुद तूट रहे हों। दिल जिससे लग जाये ना, उससे उम्मीदे कभी मत लगाना। भामोशी से खेला गया खेल सबसे खतरनाक होता है। नए दोस्त और पुराने दुश्मन इन दोनों से संभल कर रहना। भूग भी फिर कहां लग पाती है जब इनसान को कोई बात अंदर से खाती है। आप वो खिड़की ही बंद कर दो जो आपको दर्द देती है। चाहे फिर नजारा कितना ही सुन्दर क्यों ना हो। जो आपकी सही बातों का भी गलत मतलम निकालते हैं उनको सफाई देने में कभी अपना वक्त बरबाद मत करना। कोई दर्द में भी दुआएं देता है और कोई मुस्कुरा कर भी मकारियां करता है। इसलिए इंसान हालातों से नहीं अपनी फित्रत से पहचाना जाता है। नादान इंसान ही जंदगी का आनंद ले पाता है। जादा हुशार इंसान हमेशा उलजा रहता है। 24 घंटे का समय सब के पास बराबर होता है। पर कोई उसमें बड़े-बड़े काम कर लेता है। और कोई इसे मेरा तेरा करके खत्म कर देता है। उस जगह पे आप हमेशा खामोश रहना, जहां दो कौडी के लोग अपनी हैसियत के गुणगाते हूं। हर इनसान उस इनसान की बाद चुप-चाप सुन लेता है। इसे खोने का डर उसे सबसे ज़ादा होता है। जोदा मेरे मसले का एक हल कर दे। मैं खुश नहीं हूँ अपने आज से। इसे मेरा पीता हुआ कल कर दे। अब तो रिष्टो को संभालते संभालते ठकान सी होने लगी है। रोज यहां कोई न कोई नाराज ही हो जाता है। ऐसे लोगों से समल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ हैं और आपके पीछे आपके खिलाफ है। कभी कभी समझ नहीं आता कि अच्छे इंसान के साथ किसमत हमेशा बुरा खिल क्यूं खिलती है। प्यार करना एक कला है और यह प्यार कभी मत करना यह मेरी सला है। इतने अफसोस की बात है जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इनसान कुत्तों की मिसाल देते हैं। ना हग दो किसी को इतना कि आपको तकलीफ हो जाए और ना वक्त दो इतना किसी को कि उसको गुरूर हो जाए। करेले से कड़वे लोग कई बार मुसीबत में काम आ जाते हैं और शक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर दोखा दे जाते हैं। जिने आपके दर्द का एहसास ही ना हो उनसे शिकायत करना बिलकुल बेकार है। जिन्दगी कितनी भी बूरी क्यों न हो जब तक कोई अपना साथ देता है तब तक सब अच्छा लगता है। हर इंसान की दो कहानिया होती हैं एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वो जो सब से चुपाता है। मौन सबसे अच्छा जवाब है उस इंसान के लिए जो आपके शब्दों का मोल नहीं समझता है जीवन में आप अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरबाग कर देगा मेरा गुसा और मेरा प्यार सरफ उन लोगों के लिए है जिने में अपना समझता है लोग हमेशा उसे खोने से डरते हैं जो उनका होता ही नहीं है जिन्दगी में चाहे आप दस बार फैल हो जाओ या सौ बार फैल हो जाओ पर कसम खालो कि अपनी जिन्दगी में आम आदमी बन कर नहीं जीना है प्रेम बहुत दुरलब है उसे पकड़ कर रखो प्रोद बहुत खराब है उसे दबा कर रखो डर बहुत भयानक है उसका सामना करना सीखो टेंशन, डेप्रेशन और बेचेनी इनसान को तभी होती है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़ादा सोचता है सबर करना दुनिया के सामने रोने से कहीं बहतर है लोग कहते हैं कि दर्द बताने से कम होता है बदर्यान जिसे अपना दर्द बताओ वही मजा लेता है सब को अच्छा समझ लेना ये मेरी सबसे बुरी आदत है आपके पास बस पैसा होना चाहिए क्योंकि भावनाओ की यहां किसी को कोई गदर नहीं है जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीजों से संतोष नहीं है उसे भविश्र में मिलने वाली चीजों से भी अभी संतोष नहीं होगा दूसरों को अगर अपनी زندगी में कीमती बनाओगे तो आप खुद उनकी जन्दगी में सस्ते हो जाओगे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक जितनी गिराओगे लोग आपको उतना ही और मजबूर करेंगे बुरा वक्त आपको कमजोर नहीं बलकि चैंपियन बनना सिखाता है बस यही फर्क है हम दोनों में वो हमें फुर्सत में याद करते हैं और हमें उनकी यादों से फुर्सत नहीं मिलती वो तुम नहीं मेरी उमीदे थी जिसने मेरा सबसे ज़ादा दिल दुखाया था प्यार वादों से नहीं एहसास से काइम रहता है कुछ दिखने की जबरदस्ती में इंसान और भी ज़ादा अदास हो जाता है अब तो मजब कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इंसान को इंसान बनाया जाए चाहे कोई कितना भी आपका अपना हो लेकिन सबसे पहले वो अपना फाइदा ही देखता है अकसर गुम हो जाया करते हैं पुराने रिष्टे एक नए रिष्टे में बन जाने के बाद कुछ लोग जूट भी इतने विश्वास के साथ बोलते हैं कि आप पहचान ही नहीं पाते कि वो इंसान आपसे जूट बोल रहा है लोगों को आपकी कदर तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है विश्वास जीतने में तो पूरी जिंदगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है बदलना तो तैह हर चीज़ बदलती है किसी का दिल बदल जाता है और किसी के दिन बदल जाते है लोग इत्वाक से सरफ मिलते हैं लेकिन बिचड़ते सब अपनी मरजी से है भूलना सीख लीजे जनाब इसी में आपका फायदा है क्योंकि ये दुनिया भी आपके साथ यही करने वाली है एक वक्त के बाद या तो दर्द खत्म हो जाता है या इनसान ही खत्म हो जाता है चरण उनके चूने चाहिए जिनके आचरण पवित्र हो किसी की आदत होना महब्बत होने से भी जादा खत्रनाक होता है जो चीज आसानी से मिल जाती है न इनसान उसकी कभी कदर नहीं करता मतलब कि रिष्टे जितने जल्दी बनते हैं उतने ही जल्दी तूट भी जाते हैं भ्रमंड और एहंकार की वज़े से इनसान खुद ही अपने दिष्टों को बिगाड़ लेता है इनसान कभी भीड में नहीं खोता इनसान खोता तब है जब वो अकिला होता है कमजोर होते हैं कुछ इनसान जहां गुसा आना चाहिए वहां पर रो देते हैं कभी कभी बहुत कुछ होता है बोलने को लेकिन मन की बात मन में ही रह जाती है मैंने कभी किसी को आजमाया ही नहीं जितना प्यार दिया उतना प्यार कभी पाया ही नहीं किसी को मेरी भी कमी कमी महसूस हो, शायद खुदा ने ऐसा मुझे बनाया ही नहीं, आप चाहे कितना भी शिद्दस से निभालो रिष्टे, लेकिन बदलने वाला इंसान फिर भी बदल जाता है, भूलने वाले तो सारे बच गए, मर तो वो गए, जो अपनी महपत को भुला न सके, सचे दिल से तूट कर चाहने वाले आखिर में अकसर खुद ही तूट जाते हैं, कपडों की मैचिंग बिठाने से सरफ शरीर सुन्दर दिखेगा, रिष्टों और हालातों से मैचिंग बिठा लीजिए, आपकी पूरी जिंदगी सुन्दर हो जाएगी, जूठी उम्म तो अपनी जिंदगी के फैसले अपनी परिस्थतियों को देख कर लें, दुनिया को देख कर अगर फैसले करोगे, तो हमेशा दुखी रहोगे, जिंदगी होती तो अपनी ही है और इसे जीना दूसरों के लिए पढ़ता है, लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्य पैदा करते हैं, इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समेट कर रखना चाहिए, आप क्या है, ये जरूरी नहीं है, लेकिन आप में क्या है, ये बहुत जरूरी है, बीता हुआ कल आपके दिमाग में है, और आने वाला कल आपके हाथ में है, बून सा जीवन है इनसा लेकिन एहनकार सागर से भी बड़ा है, यहां हर एक शक्स मुसाफिर है, एक दिन यादों से भी चला जाता है, बीता हुआ कल कभी वापस नहीं आता, पर बीते हुए कल में लोगों का बरताव हर वक्त याद आता है, लोगों से जादा उमीद मत रखो, परना हमेशा उदा विश्वास रहोगे और लोगों को जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा, यह रिष्टे भी अजीब होते हैं, बिना विश्वास के शुरू नहीं होते, और बिना दोखे के खत्म नहीं होते, मुसीबत के समय मदद का दिखावा करने वाले लोग, अक्सर आपकी तबाही को जाया जाये, क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया है, जिन पर मुझे कुछ से जादा यकीन था, जो आपकी भावनाओं को समझ कर भी आपको तकलीफ देता हो, वो आपका कभी नहीं हो सकता, आपका विश्वास चटान भी हिला सकता है, और आपका शक आपके रिष् अरफास हर किसी के लिए, बस खामोश रह कर देखो, कि आपको समझता कौन है, एक वक्त ऐसा भी आता है, जब इनसान दर्द सहना भी सीख जाता है, रूटने का हक तो अपने ही देते हैं, परायों के सामने तो मुस्कुराना ही पड़ता है, किसी को चाहना गलत नहीं होता, लेकिन किसी को चाहकर छोड़ देना बहुत गलत होता है, मैं जब डूबा तो समंदर को भी हैरत होई, यह अजीब शक्स है, किसी को पुकारता ही नहीं, जो इनसान हमेशा खामोश रहता है, वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है, सच्चा प्यार अक्सर गलत ल जब वो आजाता है, तो फिर किसी चीज की इच्चा नहीं रहती, अच्छे लोग खुशियां दे जाते हैं, और बुरे लोग सबक दे जाते हैं, यह ऐसा युग चल रहा है, जहां धर्म के नाम पर लड़ने को सब तयार हैं, लेकिन धर्म के रास्ते पर चलने को कोई भी इस कल युग में लोग भी कमाल करते हैं, भाई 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 बोलकर और फिर इस्तमाल करते हैं, अपनी तकलीफ सरफ उन्हें बताओ, जो आपका दर्द समझने के काबिल हों, खुद को इतना भी दिलासा मत दीजिए, क्योंकि कोई इतना भी बिजी नहीं होता, कि उसे आप के लिए वक्त ही ना मिले, अक्सर आप बेवज़े ही उनके लिए परेशान रहते हैं, जो आपको अपनी परेशानी समझते हैं, दूसरों की जिन्दगी में अपनी जगे ढूनना बंद कर दो, विश्वास रखना, आप बहुत खुश रहोगे, वहम मत पालो, कि हर परेशा में समझाओ, बुरे वक्त में जो इनसान आपका साथ छोड़ दे, तो ये मान लेना, कि वो आपके साथ कभी था ही नहीं, मैंने जिसको जब-जब मौका दिया, उसने तब-तब मुझको दोखा दिया, शिकायतों की भी एक इस्जत होती है, इसलिए ये हर किसी से की जाती, अब डर घाव से नहीं, लोगों के साथ लगाव से लगता है, बहुत नस्दीक से देख लिया है मैंने दुनिया को, तब ही तो अब सबसे दूर जाके बैठा हूँ, दूसरों की सोच से अधिक करके दिखाना बस यही आपकी सफलता है, जिन्दगी में अगर देने का डर, इस दुनिया का सबसे बड़ा डर होता है, इसे सिरफ भई समझ सकता है, जिसने किसी अपने को घोया हो, तहते हैं छोड़ने वाले छोड़ ही जाते हैं, चाहे मुकाम कोई भी हो, और निभाने वाले निभा जाते हैं, चाहे हालात कोई भी हो, मैंने देखा है कि दिल दुखने से जहरे की रंगत ही उड़ जाती है महबबत अगर सची हो तो यादे बहुत दर्द देती है रुख जाती है नजर एक हद के बाद दिल करता है कि जहां तक तुम हो बस वहां तक देखू किसी से भी हद से जादा उम्मीद मत रखो क्योंकि लोग आपको उतना महत्व नहीं देते जितना आप समझ लेते हो क्यों रोते हो आप उस इंसान को होने से जिसे कोई फरक नहीं पड़ता आपके होने और ना होने से गिर गए कुछ लोग मेरी नजरों से अपने गुरूर और भरकतों की वजह से बहुत महंगा पड़ गया कुछ सस्ते लोगों पर भरोसा करना आँखों में चुपा हुआ दर्द बता देता है कि दिल नहीं भरोसा तूटा है लोग समझदार इतने होते हैं कि सामने वाले का हर जूत पकर लेते हैं पर प्यार में दिवाने इतने हो जाते हैं कि फिर भी सच माल लेते हैं वक्द से जरा पूछ कर बताना कि क्या जखम वाकई में भर जाते हैं अकेले छोडने वालों को बताना ज़रूरी है कि हम खुद के लिए अकेले ही काफी है मन का दुख शरीर के दुख से कई गुना जादा तकलीफ पहुचाता है इसलिए हमेशा अपने मन को प्रसन रखा करो जहर से भी जादा खतरनाक होती है ये महबबत जरा सा कोई चखले तो फिर मर मर के जीता है इस दुनिया में अगर जीना है तो तुम भी थोड़ा सा मतलबी बनना सीखो क्योंकि यहाँ दोखा मिलते देर नहीं लगती ये जो लोग हमें नीचे गिराने में लगे हैं रिष्टों में ये सब हमारे अपने और सगे हैं फरक को जरा ठीक से समझो आप महंगे हो और हम कीमती हैं रिष्टा सरफ वही कायम रहता है जिसमें दोनों एक दूसरे को खोने से डरते हों बेवजह नहीं होती हर किसी से मुलाकातें किसी से सबक मिलता है तो किसी से ग्यान मिलता है याद तो बहुत आते हो लेकिन अब मिलने का मन नहीं करता तुम से गलत दिशा में दोड़ने से बहतर है कि सही दिशा में आराम से चलो कोई अगर मुफ्त में भी दे तो मत लेना क्योंकि दिल अभी और भी सस्ते होंगे जुबान कड़वी है लेकिन दिल साफ है कौन कब बदला है मेरे पास सब का हिसाब है बदलता वक्त और बदले हुए लोग कभी किसी के नहीं होते दोस्त हालात बदलने वाले रखो हालातों के साथ बदल जाने वाले नहीं खुद के उसूलों पे मरना भी जायज है किसी के साए में जिन्दा रहने की मेरी कोई हस्रत नहीं है समस्या का गुलाम बनने वाले कभी खुद के भग्य का निर्माण नहीं कर पाते 71% पानी है दुनिया में लेकिन फिर भी लोग डूपते प्यार में ही है किसी के बारे में सब कुछ जान लेना उसे फिर से अजनबी बना देता है जब किस्मत और हालाद दोनों खराब हो तो बहुत कुछ सुनना और सहना पड़ता है धैर ये रखिए कभी कभी जीवन में आपको सबसे अच्छा पाने के लिए सबसे बुरे दौर से गुजरना पड़ता है जब पैसे आते हैं तो इज़त भी आ चाती है लेकिन याद रखना वो इज़त पैसे की होती है आपकी नहीं मेरी फितरत में नहीं था तमाशा करना मैं सब जानता था और फिर भी खामोश रहा जिन्दगी भर दूसरों को खुश रखते रखते मेरी खुशी नहीं खुद खुशी कर ली दिल के मजबूत लोग अकसर रातों में रोते हैं जिन्दगी अपने हिसाब से ही जीने चाहिए लोगों को खुश करने के चक्कर में शेर को भी सरकस में नाशना पड़ता है भूकम और इश्क में बहुत समानता है एक मकान को घंडर बनाता है और एक दिल को घंडर बनाता है जो हैरान है मेरे सब्र पे उनसे कह दो जो आसू जमीन पर नहीं गिरते वो दिल चीर देते हैं अगर हम बेवफा होते तो भीड होती वफादार हैं किसी लिए अकेले हैं उनकी भी क्या इज़त करना जिनकी हरकते ही कुटो जैसी हो क्या रिष्टा और क्या नाता यहां कोई किसी का साथ नहीं नवाता जब किसी इनसान को किसी अपने से दोखा मिलता है तो फिर वो इनसान कभी किसी पे भरोसा नहीं कर पाता किसी ने मुझे से पूछा कि दर्द की कीमत क्या है मैंने कहा मुझे नहीं पता मुझे तो सब दर्द मुफ्त में ही मिले है बस कुछ लोगों परहस से जादा यकीन किया था मरने के बाद की गई तारीफ और दिल दुखाने के बाद मांगी गई माफी दोनों का कोई मतलब नहीं होता परेशानिया हमारी कमजोरियां साबित नहीं करती बलकि हमें ये सिखाती है कि हमें और कोशिश करने की जरूरत है जब तक चुन्ना ना पड़े तब तक समझ ही नहीं आता कि हमारे लिए जरूरी क्या है कितनी भयानक होती है ये महबबत की सजाएं बोजसी लगने लगती है जिन्दगी ना जिया जाए और ना मरा जाए नाराजगी भी महबबत की तरह होती है क्योंकि हर कोई इसका हकदार नहीं होता आखों से जब भरोसे का चश्मा उतरता है तब समझ में आता है कि दुनिया आखिर क्या चीज़ है सब आदते छोड़ सकता हूं एक तुम्हारे लिए एक तुम्हारे सिवा तूटे हुए लोग अकसर कोशिश करते हैं दूसरों को जोड़े रखने की अकेला जरूर चलता हूं लेकिन किसी के पीछे हरगिस नहीं चल सकता समेट के ले जाओ अपने जूठे वादे अगली महपत में तुम्हें इनकी फिर जरूरत पड़ेगी इस चोटे से दिल में किस-किस को जगह दूँ गम रहे या दर्द रहे पर याद रहे या तेरी याद रहे कौन सी पाता है सिर्फ बातों से सबक सिखाने के लिए एक आदसा भी जरूरी होता है याद रखना अकसर वही लोग हम पे उंगली उठाते हैं जिनको हमें चूने की आउकाद भी नहीं होती जब आपको खुद की एहमियत खुद ही बतानी पड़े तो समझ लेना कि अब आपकी वहां कोई एहमियत नहीं है जिन्दगी में जिस इंसान को सबसे कम शिकायते हैं सबसे ज़ादा सुखी सरफ वही रह सकता है आप चाहे कितने भी अच्छे इंसान क्यों न बन जाओ पर किसी ने किसी की कहानी में आप बुरे जरूर होते हैं मैंने गिरते हुए पत्तों से सीखा है अगर बोज बन जाओगे तो अपने भी नीचे गिरा देते हैं बात करने के लिए समय नहीं मन होना बहुत जरूरी है जिस दिन तुम मुझे खोदोगे उस दिन मुस्कुराते हुए भी रोदोगे किसी की आदत लगने में समय नहीं लगता लेकिन किसी की आदत खत्म होने में पूरी जिन्दगी गुजर जाती है पहली नजर में तो सरफ मोह जनम लेता है रेम तो आहिस्ता आहिस्ता ही होता है नशा शराब का होता तो उधर भी जाता ये नशा तो इश्क का है चान लेकर ही जाएगा गाश के दुनिया समझ सके कि चुप रहने वालों को भी बहुत दर्द होता है एक भैतरीन जिन्दगी जीने के लिए ये स्विकार करना भी जरूरी है कि सब कुछ सबको नहीं मिल सकता यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं है तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं कि तुम किसी और को दोश्टो हैरात में मिल गए हम उने जिनकी आवकाद में भी हम नहीं थे हर किसी की जिन्दगी में एक ऐसा शक्स जरूर होना चाहिए कि जब वो आपसे अपभाल पुछे तो आप उसे सब कुछ सच बता सके जहां उम्मीदे खत्म हो जाती है सुकून की शुरूराद वहीं से होती है